एक बात जान लीजिए कि जो फिश मार्केट होता है वो अनस्टेबल होता है, उसकी कोई स्टेबिलिटी नहीं होती। आज मछली इस रेट पे बिक रही है, कल मछली पता ही है इंसान गलतियों का पुतला होता है, लेकिन fish farming में भी हम लोग कई गलतियां करते हैं जो कि हमारे fish culture को बहुत ही गलत डायरेक्शन में लिए हमारे फिश फार्मर लल्लू लाल जी से।
कि हमें उस रेट पे बिकेगी। सबसे पहले आप में लेके जाते हैं।
लल्लू लाल जी काफ़ी गलतियाँ करते हैं fish feeding में, तो इनके थ्रू मैं आपको समझाता हूँ कि क्या क्या गलतियाँ आप लोग भी करने से बच सकते हैं। Hey guys, this is Rohit Mishra, स्वागत है आपका ओशियन एक्वाकल्चर के एक और टेक्निकल video में। तो ये वीडियो जो है हमारा वो फिश फार्मर्स द्वारा की जाने वाली लॉस मेकिंग मिस्टेक सीरीज का तीसरा वीडियो है। और अगर जो आपने शुरू के दो वीडियोस नहीं देखे तो प्लीज़ जाके पहले वो देख के आइए आप, मैंने लिंक को डिस्क्रिप्शन में डाल दिया है। क्या है, हम लोग जो fish farming में हम लोग गलतियाँ करते हैं उसके शुरुआत से वीडियो बना रहे हैं, एक एक करके वीडियो आ रहे हैं, स्टेप बाय स्टेप आ रहे हैं। तो पहले आप उन दोनों को देखिए और फिर इस वीडियो पे आइए। तो अब हम शुरू करते हैं हमारा वीडियो। देखिए, हमें पता ही है इंसान गलतियों का पुतला होता है, लेकिन fish farming में भी हम लोग कई गलतियां करते हैं जो कि हमारे fish culture को बहुत ही गलत डायरेक्शन में लेके जाती है। तो आज हम एक और गलती के साथ आपके साथ आए हैं जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट गलती है, बहुत ही बड़ा टॉपिक है। इसमें कई सारी गलतियाँ करते हैं हम लोग अलग अलग स्टेज पे अपनी fish farming के। तो इसको बहुत ही ध्यान से देखिएगा वीडियो। सबसे पहले मैं आपको ये बता दूँ कि जब हम एक किलो मछली को तैयार करते हैं, जो एक किलो मछली का प्रोडक्शन कॉस्ट आता है उसमें से सत्तर प्रतिशत यानी कि सेवेंटी परसेंट जो खर्चा होता है वो अकेला fish feed का यानी कि मछली के दाने का ही होता है। तो आप सोच सकते हैं कितनी बड़ी दिक्कत हो जाएगी अगर जो हम लोग इस चीज़ में गलती करेंगे, क्योंकि इस चीज़ में आप कुछ भी गलती करेंगे तो आपकी प्रोडक्शन कॉस्ट को ये बढ़ाएगा, आपकी प्रोडक्शन कॉस्ट बढ़ेगी तो आपका प्रॉफिट मार्जिन कम होगा, प्रॉफिट मार्जिन कम होगा तो आपका बिजनेस डाउन जाएगा। तो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है आपके लिए, बिल्कुल बने रहिएगा वीडियो में एंड तक, क्योंकि मैं एक एक करके सारी गलतियाँ बताने वाला हूँ। तो सबसे पहले हम ये देख लेते हैं, अगर जो हम फीड मैनेजमेंट सही नहीं करेंगे, फीड मैनेजमेंट में बहुत सारी चीज़ें आएंगी, उनको मैं टच करूँगा पूरे वीडियो में। तो अगर जो हम उसको सही नहीं करेंगे तो क्या दिक्कतें आने वाली हैं आपकी क्रॉप में, सबसे पहले उसे देख लेते हैं। देखिए, अगर जो आप फीडिंग मैनेजमेंट आपका सही नहीं है तो सबसे बड़ी जो दिक्कत आएगी वो है वेरिएशन की, fish variation. Fish variation मतलब क्या होता है, आपकी कुछ मछली छोटी है तालाब में, कुछ मछली बड़ी है, आपको उसका ज़्यादा अंदाज़ा भी नहीं है। आप क्रॉप लेके आएंगे, बच्चा डालेंगे तालाब में, लेकिन जब हार्वेस्ट करेंगे आपका कुछ माल बड़ा निकलेगा, कुछ माल छोटा निकलेगा, उसे हम बोलेंगे क्रॉप फेलियर, मतलब आपकी जो फसल है वो फेल हो चुकी है पूरी तरह से। तो इतना बड़ा इम्पैक्ट डाल सकता है आपके पूरे कल्चर में, क्योंकि आपने बहुत लंबा टाइम देते हैं एक fish farming क्रॉप में, बहुत पैसा लगाते हैं, बहुत एनर्जी लगाते हैं। तो ये आप जान के रख लीजिए, अगर जो आप फीडिंग मैनेजमेंट में ध्यान नहीं देंगे तो आपकी क्रॉप फेल होने के चांसेस बहुत बढ़ जाएंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं हम लोग वीडियो को। तो fish farming में हम लोग किन किन पड़ाव पे fish feeding management को लेके गलतियां करते हैं वो जानने से पहले सबसे पहले आप मिलिए हमारे फिश फार्मर लल्लू लाल जी से। लल्लू लाल जी काफ़ी गलतियां करते हैं fish feeding में, तो इनके थ्रू मैं आपको समझाता हूं कि क्या क्या गलतियां आप लोग भी करने से बच सकते हैं। तो सबसे पहली जो गलती करते हैं लल्लू लाल जी, वो क्या करते हैं, अब लल्लू लाल जी को नई क्रॉप स्टार्ट करनी है, वो गए फिश का बच्चा लेने, मतलब फिश सीड लेने। तो ये लेके आए पंगेशियस का दो हज़ार लाइन का सीड। अब दो हज़ार लाइन के सीड को जब खाना खिलाने की बारी आई तब इनकी बातें सुनिए।
क्या होता है 2000 लाइन के बच्चे को आपको 0.8 mm या फिर 1 mm खाना खिलाना चाहिए, जिसमें प्रोटीन क्वालिटी हाई रहती, प्रोटीन कंटेंट हाई रहता है और वो थोड़ा महंगा आता है। लेकिन लल्लू लाल जी को महंगा फीड नहीं पसंद है, उन्हें खर्चा नहीं करना है, इसलिए वो क्या करते हैं 2 mm का जो कि उससे सस्ता आता है, उससे कम प्रोटीन का फीड है वो लेके आए और वो मछलियों को खिलाना उन्होंने स्टार्ट किया। यहाँ पे इन्होंने की पहली गलती, इन्होंने मछली के साइज़ के हिसाब से, उसके वज़न के हिसाब से उसको फीड का साइज़ नहीं सिलेक्ट किया। वो एक M M point eight M M की जगह दो एम एम लेके आए। अब यहाँ पे क्या दिक्कतें आएंगी मैं आपको बताता हूँ। जब लल्लू लाल जी अपनी मछलियों को दाना खिलाएंगे तो कुछ मछलियाँ जो थोड़ी बड़ी होती हैं, जो थोड़ी तेज़ होती हैं, वो तो दाना खा लेंगी, लेकिन छोटी मछलियाँ साइज़ के हिसाब से दाने को नहीं खा पाएंगी, जिससे कि क्या होगा, मैंने आपको पहले ही बताया है, मछली में वेरिएशन आएगा। जो उनकी बड़ी मछलियाँ हैं वो तो बढ़ती जाएंगी, लेकिन जो उनकी छोटी मछलियाँ हैं, कमज़ोर मछलियाँ हैं, वो लगभग उतनी ही रह जाएंगी, या तो उनकी जो ग्रोथ है वो बहुत ही स्लो रहेगी। तो इससे लास्ट में लल्लू लाल जी सर पीटेंगे, क्योंकि मछलियाँ जो हैं कुछ बड़ी निकलेंगी, कुछ छोटी निकलेंगी, लेकिन उन्होंने खर्चा तो उतना ही किया, उसमें दस टन के हिसाब से खर्चा किया है, माल उनका निकलेगा छः सात टन। तो ये बहुत ही बड़ी गलती है दोस्तों। हमको मछली के वज़न के हिसाब से, उसके साइज़ के हिसाब से दाने का साइज़ सिलेक्ट करना है। क्या होता है बहुत बार कि हम लोग सस्ता दाना लेने के चक्कर में, मतलब कि जो बड़ा दाना होता है, जैसे जैसे मछली का दाना बड़ा होता जाएगा वो सस्ता होता जाएगा, लेकिन इसके पीछे का रीज़न हमें पता नहीं रहता है। क्या होता है, जैसे point eight one M M दाना है, वो मैक्सिमम कंटेंट आएगा उसका thirty three percent protein. Thirty three percent protein उसमें इसलिए डाला जाता है क्योंकि छोटे बच्चे को बढ़ने के लिए ज़्यादा प्रोटीन लगता है, क्योंकि उस टाइम उसको अपने ऑर्गन, उसके जो शरीर के अंग है वो डेवलप करने रहते हैं। अगर जो हम उसको वो प्रोटीन उस टाइम नहीं देंगे तो उसकी जो ग्रोथ है वो भी इतनी अच्छी नहीं होगी। इसीलिए धीरे धीरे प्रोटीन की जो मात्रा है दाने में वो कम कर दी जाती है। तो हमको कभी भी सस्ते दाने पे नहीं जाना है, क्योंकि अल्टीमेटली वो हमारी क्रॉप को ख़राब ही करेगा। महंगा दाना आप लीजिए, क्योंकि वो दाना जो है वो बहुत ही कम मात्रा में लगता है शुरू में। जो महंगा दाना रहता है बहुत ही कम मात्रा में लगता है, कुछ बोरे ही लगते हैं। तो आप सस्ते दाने पे ना जाके उस दाने को खिलाइए जो उसको सही में उस टाइम ज़रूरत है। देखिए, लल्लू लाल जी ने अपनी पहली मिस्टेक तो सुधार ली। उन्होंने क्या किया, अपने 2000 लाइन के पंगेशियस के लिए पॉइंट एट या फिर वन एम एम का फीड लेके आए, लेकिन अब उनको पता ही नहीं कि उन्हें उस छोटे बच्चे को कितनी बार दिन में दाना डालना है। तो यहाँ पे हमारी आती है दूसरी मिस्टेक, फीडिंग फ्रिक्वेंसी की। कितनी बार मछली को दिन में डालना डालना है उसको बोलते हैं फीडिंग फ्रिक्वेंसी। उसके हम अवेयर नहीं रहते हैं उससे, तो वहाँ पे गलतियाँ करते हैं। लल्लू लाल जी कभी दो बार डाल देते हैं, कभी तीन बार डाल देते हैं, लेकिन उससे क्या दिक्कतें होती हैं। छोटे बच्चे को जब हम कम बार दाना डालते हैं दिन में, उससे क्या दिक्कतें हैं तो वो आपको बताता हूँ। मान लीजिए आपने तीन पॉइंट सिलेक्ट किए, तीन टाइम सिलेक्ट किया, एक आठ बजे सुबह, एक एक बजे दोपहर में और एक शाम को पाँच छः बजे, है ना, लगभग यही सिलेक्ट करते हैं हम तीन बार में। तो आपने जब आठ बजे, आपको मान लीजिए पंगेशियस को एक किलो दाना डालना है दिन भर में छोटे बच्चे को, आपने उसको तीन टुकड़ों में बांटा, तीन सौ साढ़े तीन सौ ग्राम के आसपास आपको दाना एक बार में डालना है। आपने आठ बजे दाना तालाब में फेंका तो क्या होगा, जो बड़ी मछलियाँ होती हैं, जो अग्रेसिव मछलियाँ होती हैं, वो सबसे पहले आके दाना खाएंगी, तो छोटी मछलियों को दाना इतना ज़्यादा मिल नहीं पाएगा। तो बड़ा पोर्शन जो दाने का है वो साढ़े तीन सौ तीन सौ ग्राम में से वो बड़ी मछली चट कर जाएगी। जो तेज़ मछलियाँ होती हैं, जो चटक मछली रहती है, चंट बोलते हैं जिनको, इनको हम शूटर मछली बोलते हैं, वो चट कर जाएगी, छोटी मछली को इतना मिल नहीं पाएगा। उसके बाद जब आप दूसरी बार मछली को दाना डालेंगे, मतलब कि एक बजे, तब भी वही चीज़ रिपीट होगी, क्योंकि अब पाँच घंटे हो चुके हैं आपको दाना ना डाले हुए, तो मछलियों की जो भूख है वो वापस से डेवलप हो जाएगी पूरी तरह से। तो बड़ी मछलियाँ और अग्रेसिव मछलियाँ तो पहले आके बड़ा पोर्शन चट कर जाएंगी और छोटी मछलियों के लिए बहुत ही कम दाना बचेगा। ऐसे ही तीसरी बार भी होगा। तो इससे क्या होगा, आपकी बड़ी मछलियाँ बढ़ती जाएंगी, छोटी मछलियाँ छोटी रह जाएंगी, जिससे कि ग्रोथ में आपको वेरिएशन आ जाएगा। तो ये एक और खतरा है, आपको ये जानना बहुत ज़रूरी है कि मछली के किस साइज़ पे आपको कितनी बार खाना खिलाना है। हम लोग ओशियाना में कौन सा साइज़ यूज़ करते हैं, कितनी बार दाना खिलाते हैं, ये टेबल है साइड में, आप इसको रेफरेंस की तरह यूज़ कर सकते हैं। तो लल्लू लाल जी की दूसरी गलती क्या हो गई fish feeding management में, कि इन्हें पता ही नहीं है कि कितनी बार छोटे बच्चे को दाना देना है। मैं बार बार छोटे बच्चे का जिक्र इसलिए कर रहा हूँ कि जो मछली में वेरिएशन आता है, जो मछली छोटी बड़ी होती है, वो सबसे ज़्यादा इसी टाइम पे खतरा रहता है, क्योंकि इस टाइम पे मछली एक्सपोनेंशियली बढ़ती है। आप एक ग्राम की मछली लेके आए, दो तीन दिन में वो आपको दो ग्राम की दिखेगी, दो ग्राम की, चार ग्राम की दिखेगी, बहुत जल्दी अपने वेट को इस टाइम पे डबल करती है। तो उस टाइम जो वेरिएशन आ गया तो वो एंड तक आपका बना ही रहेगा और वही वेरिएशन है जो आपको हार्वेस्टिंग के टाइम पे दिखेगा। तो इसलिए छोटे बच्चे में, नर्सरी में आपको बहुत ही खास ध्यान रखना है वेरिएशन ना आने का। तो अब हम आते हैं हमारी fish feeding management की तीसरी गलती की ओर। लल्लू लाल जी बहुत करते हैं ये गलती, इनसे मेरी बहुत बहस होती है इस गलती को लेके, हम लोग भी काफ़ी गलती करते हैं ये वाली। ये गलती है मछली को एक्स्ट्रा खाना खिलाना, मतलब कि ओवर फीडिंग कराना। क्या होता है, लल्लू लाल जी ने लास्ट जो उनकी क्रॉप है वो भी पंगेशियस की थी, तो ये क्या करते थे, मछली अगर जो खाना खा रही है एक टाइम पे तो उसको वो खाना खिलाते ही जा रहे हैं, खिलाते ही जा रहे हैं।
देखिए पंगेशियस जो है वो वोरेशियस फीडर होती है। वोरेशियस फीडर मतलब जो कि ज़्यादा से ज़्यादा खाना खाती है और बहुत ही तेज़ी से खाना खाती है। तो इसका मतलब ये नहीं है कि हम उसको खाना डालते ही जाएँ डालते ही जाएँ। क्या होता है, मछली को नहीं पता होता है कि उसे तीन परसेंट बॉडी वेट का खाना है, चार परसेंट बॉडी वेट का खाना है। तो हमें तो अपने कमर्शियल फार्मिंग के हिसाब से चलना है, हमें तो अपने चार्ट्स के हिसाब से चलना है कि इस स्टेज पे, इस वज़न पे मछली को कितना परसेंट दाना देना है, तो हमें उतना ही परसेंट देना है। मान लीजिए किसी मछली की बॉडी की क्षमता है कि वो एक बार में 20 परसेंट प्रोटीन को ही सोख सकती है, तो आप उसे कितना ही प्रोटीन दे दीजिए, कितना भी खाना खिला लीजिए, वो 20 ग्राम प्रोटीन ही सोखेगी उस पर्टिकुलर टाइम पे। लेकिन अगर जो आप उसे ज़्यादा देंगे तो वो बचा हुआ जो है वो अनडाइजेस्टेड फॉर्म में, यानी कि बिना पचे ही उसके शरीर से बाहर पानी में निकल जाएगा, जिससे कि क्या होगा, वो दाना आपका हो गया वेस्ट। वो दाना वेस्ट हुआ तो आपकी प्रोडक्शन कॉस्ट जो है वो बढ़ जाएगी। साथ ही साथ वो जो वेस्ट दाना पानी में निकला है वो आपके पानी को भी ख़राब करेगा, वाटर पैरामीटर्स को डिसबैलेंस करेगा, जिससे कि आपका जो fish culture एनवायरनमेंट है वो भी डिस्टर्ब होगा। तो बहुत ही बड़ी गलती है अगर जो हम ओवर फीडिंग कराते हैं मछली को, क्योंकि मछली को नहीं पता है कि उसे तीन परसेंट बॉडी वेट का खाना है, चार परसेंट, तो वो अपने हिसाब से नहीं खाएगी, वो तो बस खाती जाएगी अपनी भूख के हिसाब से।
इसलिए हमें फीडिंग चार्ट्स पे ध्यान देना है। अगर जो आपको फीडिंग चार्ट चाहिए इन मछलियों के, पंगेशियस, तिलापिया और भी किसी मछली के, तो आप प्लीज़ कमेंट में अपना नंबर लिखिए, मैं आपको व्हाट्सएप सेंड करूँगा सारे पीडीएफ जो भी हैं फीडिंग चार्ट से रिलेटेड। तो अब हम बढ़ते हैं हमारे फिश फीडिंग मैनेजमेंट की चौथी गलती की ओर। चौथी गलती क्या होती है, देखिए हर एक तालाब का, हर एक कमर्शियल fish farming तालाब का एक एक्टिव पॉइंट होता है। एक्टिव पॉइंट मतलब लल्लू लाल जी को लगता है कि वो उस पॉइंट पे जाते हैं तो सारी मछली इकट्ठी हो जाती है तो वहीं से दाना डालेंगे, लेकिन वो बहुत ही गलत है। कभी भी एक ही जगह से हमें दाना नहीं डालना है। ये हमारी चौथी गलती है, मतलब कि एक ही पॉइंट से दाना डालना। देखिए बहुत सारे लोग ये करते हैं कि एक ही जगह से मछलियों को दाना खिला देते हैं तालाब में, लेकिन वहाँ पे आपको फिर से क्या मिलेगा, variation at the end of the culture. क्योंकि अगर जो आप एक जगह से दाना खिलाएंगे तो जैसे कि मैंने आपको पहले बताया कि सारी मछली जब इकट्ठी होंगी तो दाना जो सबसे पहले खाएगी वो होगी ताकतवर और बड़ी मछली, तो आपकी जो फीड का बड़ा पोर्शन होता है वो बड़ी मछली खा लेगी और छोटी मछलियाँ जो कमज़ोर मछलियाँ हैं, जो दूर से मछलियाँ आ रही हैं इवन, उनको दाना नहीं मिल पाएगा, तो वेरिएशन ही होगा। प्लस आपकी कभी भी सारी मछली इकट्ठी नहीं होती है। हाँ, एक बड़ा झुंड ज़रूर आ जाता है आपके पास, लेकिन आप देखेंगे नज़र दौड़ा के तो पीछे तालाब में भी कुछ मछलियाँ हलचल कर रही होती है, तो उन मछलियों को दाना कभी नहीं मिल पाएगा। यहाँ ओशियाना पे हम कैसे दाना खिलाते हैं वो आपको बताता हूँ मैं। आप साइड में देख रहे हैं ये जो तालाब है, ये हम इसके एक एल में दाना खिलाते हैं। एल मतलब कोई भी दो कोने ले लेते हैं हम दाना खिलाने के लिए। दो लोग एक साथ दाने को खिलाना शुरू करते हैं, एक इस तरफ से चलेगा, एक इस तरफ से चलेगा, जिससे कि क्या होता है, मछली तालाब में कहीं भी हो तो वो अपने नियरेस्ट पॉइंट पे पहुंच जाएगी खाना खाने के लिए। तो पूरे तालाब की मछलियां जो हैं इकट्ठे खाना खाती हैं, हमको बहुत अच्छे रिजल्ट्स मिलते हैं इससे, हम काफ़ी जो वेरिएशन को कंट्रोल कर पाते हैं इस चीज़ से। तो आप भी इस चीज़ को अपने fish farming में अपनाइए। तो हमारा जो लास्ट पॉइंट है, पांचवा पॉइंट, वो होता है fish feed के स्टोरेज से लेके, मतलब कि आप अपने गोडाउन में भी ध्यान रखिए कि आपका जो दाना है चूहा तो नहीं खा रहा है, उसमें गीला होने की वजह से फंगस तो नहीं लग रही है, क्योंकि एक तो पहले आपका उसमें दाना वेस्ट होगा, ख़राब हो जाएगा, आप उसको अलग कर देंगे। दूसरा, जो दाना अफेक्ट हो गया है फंगस से या चूहे के फाड़ने से, उसकी भी जो खुले होने से न्यूट्रिशनल कंटेंट है, उसका जो प्रोटीन कार्बोहाइड्रेट है, वो भी उसकी भी क्वालिटी ख़राब होगी। तो आप मछली को दाना डालेंगे भी, या तो मछली को बीमारी लगने के चांसेस बढ़ जाएंगे, या तो वो दाना जो है ग्रोथ में इतना हेल्प नहीं कर पाएगा जितना वो पैक कंडीशन में कर पाता। तो ये जो पांच गलतियां आपकी स्क्रीन पे आ रही हैं, ये हमने वीडियो में देखी कि जो हम fish feeding management में करते हैं। तो आप एक बात जान लीजिए कि जो फिश मार्केट होता है वो अनस्टेबल होता है, उसकी कोई स्टेबिलिटी नहीं होती है। आज मछली इस रेट पे बिक रही है, कल मछली उस रेट पे बिकेगी। तो as a fish farmer, as a fisheries businessman, हमें अपनी प्रोडक्शन कॉस्ट पे काम काम करना है, मतलब कि अपनी जो प्रोडक्शन कॉस्ट है उसको धीरे धीरे कम करना है। आज अगर जो सत्तर रुपये किलो में हम मछली को तैयार कर रहे हैं, वो हमें पैंसठ पे लानी, साठ पे लानी, ना कि मार्केट के को लेके रोना है कि मार्केट में तो ये रेट चल रहा है, वो रेट चल रहा है। नहीं, हमें वो नहीं करना है। और अगर जो आप फीडिंग मैनेजमेंट को ध्यान देंगे तो पक्का आपकी जो प्रोडक्शन कॉस्ट है कम से कम पाँच रुपये ज़रूर कम होगी। तो प्लीज़ आप ये इस चीज़ को ध्यान दीजिए। तो प्लीज़ लल्लू लाल जैसी गलतियां ना करें, एक स्मार्ट फिश फार्मर बने। और ये जो हम पूरी सीरीज़ लेके आए हैं आपके लिए गलतियों की, इनमें से काफ़ी कुछ आपको सीखने को ज़रूर मिलेगा। आप नोट डाउन कीजिए आपके कल्चर में आप क्या क्या गलतियाँ कर रहे हैं, और हमारे वीडियो से आप सीखिए कि उन गलतियों को ठीक कैसे करना है और अपने बिजनेस में आगे बढ़ें।
और अगर जो आपने चैनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए, नोटिफिकेशन बेल को भी हिट कीजिए। और अगर जो आपको वीडियोस अच्छे लग रहे हैं तो प्लीज़ कमेंट करके हमें बताएं, हमें इससे मोटिवेशन मिलता है, हम और अच्छे वीडियो और टेक्निकल वीडियो आपके लिए लेके आएंगे। तब तक के लिए आपका धन्यवाद।